हेलो फ्रेंड्स, आज मैं छोटा सा पैटर्न लेके आई हूँ। देखिए वी शेप में ये पैटर्न जाता है और आप इससे किसी भी निटिंग प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हो। ये इसका फ्रंट लुक है, बैक से ये ऐसा आएगा। बिनाई इसमें हमारी दोनों तरफ से चलेगी, सीधी तरफ से भी और उल्टे साइड से भी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं कैसे बनेगा। इस पैटर्न को बनाने के लिए आपको सिक्स के मल्टीपल में फंदे डालने हैं, प्लस दो फंदे अपनी एज के लिए एक्स्ट्रा डाल देने हैं। तो छः फंदों की ये बिनाई है, तो छः छः के जोड़ में आप इसमें फंदे डाल के लास्ट में दो फंदे अपने दोनों किनारों के लिए डाल लीजिएगा, तो ये बिनाई आपकी एडजस्ट हो जाएगी। तो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैं आपको चौदह फंदों में ये पैटर्न बना के दिखाऊंगी। फोर्टीन स्टिचेस है मेरे पास। फर्स्ट रो है पहली सिलाई सीधी तरफ से, एक फंदा हमारा ये एज स्टिच है। इसके बाद हमारी यहाँ से जो है बिनाई स्टार्ट होगी, जो कि हमें रिपीट करनी है। तो धागा अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे उल्टे, एक दो, फिर दो फंदे सीधे, एक दो, फिर दो फंदे उल्टे, एक दो। इन्हीं छह फंदों की ये बिनाई है, तो आप इसी को फिर से हम रिपीट करेंगे। तो देखिए दो फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे, फिर से रिपीट करेंगे। तो आगे के दो फंदे उल्टे, एक दो, फिर दो फंदे सीधे, फिर दो फंदे उल्टे। कंप्लीट हो गया है पैटर्न। लास्ट का एक फंदा बचा है, इसको हम सीधा बिन लेंगे। आ जाइए सेकंड रो पे, उल्टा साइड है हमारा, दूसरी सिलाई है। इसमें हमें जो जैसा फंदा दिखेगा वैसा ही बिनना है, सीधे के ऊपर सीधा बिनना है और उल्टे के ऊपर उल्टा। तो एक फंदा हमने स्लिप करा, पैटर्न हमारा यहाँ से स्टार्ट होगा। तो दो फंदे सीधे, एक दो, दो फंदे उल्टे, एक दो, फिर से दो फंदे सीधे, एक दो। कंप्लीट हो गया यहाँ पे पैटर्न। फिर से अपने पैटर्न को दोहराएंगे। तो ये देखिए दो फंदे फिर सीधे हैं, दो फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे, फिर दो फंदे सीधे। कंप्लीट हो गया है पैटर्न। लास्ट में आपके पास एक एज स्टिच बचेगी, तो इसको हम उल्टा बिन लेंगे। आ जाइए अपनी थर्ड रो पे, तीसरी सिलाई है पैटर्न की। तो एक फंदा हमने स्लिप करना है। अब जो पैटर्न रिपीट होगा वो यहाँ से स्टार्ट करेंगे हम। तो एक फंदा उल्टा, एक फंदा उल्टा बिना, धागे को पीछे करेंगे। अब देखिए एक उल्टा फंदा और एक सीधा फंदा, इन दोनों फंदों को हमें ट्विस्ट करना है आगे से। तो ये जो पीछे वाला फंदा है इसको हम ऐसे आगे से आगे की तरफ लाएंगे। पहले ऐसे लाया, ऐसे चढ़ाया, और, और अब इन दोनों ही फंदों को हम सीधा बिनेंगे। एक दो। अब देखिए फिर से एक सीधा फंदा, एक उल्टा फंदा, इन दोनों फंदों को हमें ट्विस्ट करना है। अब की बार हम पीछे से करेंगे, तो जो पीछे वाला फंदा है हम ऐसे पीछे की तरफ से आगे लाएंगे इसको, ऐसे चढ़ाया वापस से, और इन दोनों ही फंदों को सीधा बिन देंगे, एक दो, फिर एक फंदा उल्टा। कंप्लीट हो गया है यहाँ पे पैटर्न। फिर से अपने पैटर्न को दोहराएंगे, तो एक फंदा उल्टा, धागा पीछे करेंगे और इन दोनों फंदों को ट्विस्ट करेंगे आगे से। एक उल्टा फंदा है, एक सीधा फंदा है, तो पीछे वाले फंदे को आगे से आगे लाए ऐसे, और फिर इन दोनों फंदों को सीधा बिन दिया। अब फिर से ट्विस्ट करेंगे दोनों फंदों को, ये सीधा फंदा है, ये उल्टा फंदा है, तो ये पीछे वाले फंदे को पीछे से आगे लाएंगे और दोनों फंदों को सीधा बिन देंगे, एक फंदा उल्टा। कंप्लीट हो गया यहाँ पे पैटर्न। लास्ट में आपके पास एज स्टिच बचेगी, तो इसको हम सीधा बिन देंगे। आ जाइए अपनी फोर्थ रो पे, चौथी सिलाई है पैटर्न की, जो जैसा फंदा दिखेगा वैसा ही बिनना है। तो एक फंदा हमने स्लिप करा, पैटर्न हमारा यहाँ से स्टार्ट होगा। तो देखिए एक फंदा हमने सीधा बिनेंगे और अब ये चार फंदे उल्टे हैं, एक दो तीन चार, फिर एक फंदा सीधा। कंप्लीट हो गया है यहाँ पे पैटर्न। फिर से अपने पैटर्न को दोहराएंगे, तो एक फंदा सीधा, चार फंदे उल्टे, एक दो तीन चार, फिर एक फंदा सीधा। कंप्लीट हो गया यहाँ पे पैटर्न। लास्ट में आपके पास एज स्टिच बचेगी, तो इसको हम उल्टा बिन लेंगे। अब आ जाइए अपने फिफ्थ रो पे, पांचवी सिलाई है पैटर्न की, सीधी तरफ से एक फंदा स्लिप करा। अब इन दो फंदों को हमें ट्विस्ट करना है फ्रंट से, तो ये उल्टा फंदा है, ये सीधा फंदा है। हम आगे से इसे ट्विस्ट करेंगे, तो आगे से हम आगे लेके आएंगे पीछे वाले फंदे को, ऐसे ऐसे चढ़ाया और अब इन दोनों फंदों को सीधा बिन लेंगे, एक दो। अब ये बीच के दो फंदे सीधे हैं, वो सीधे बिनेंगे, एक दो। फिर से ये सीधा फंदा है, ये उल्टा फंदा है, इन्हें ट्विस्ट करना है पीछे से, तो पीछे से आगे लेके आएंगे पीछे वाले फंदे को, ऐसे ऐसे चढ़ाया और इन दोनों फंदों को सीधा बिन लेंगे, एक दो। कंप्लीट हो गया यहाँ पे पैटर्न। फिर से अपने पैटर्न को दोहराएंगे, तो देखिए ये उल्टा फंदा, ये सीधा फंदा, इन दोनों को ट्विस्ट करना है आगे से, इस तरीके से करा और फिर दोनों को सीधा बिन दिया, एक दो। फिर ये दो बीच के सीधे फंदे हैं, इन्हें सीधा बिनेंगे और फिर ये एक सीधा फंदा एक उल्टा फंदा, इन्हें ट्विस्ट करना है पीछे से, तो पीछे वाले फंदे को पीछे से आगे ले आएंगे और दोनों को सीधा बिन देंगे। कंप्लीट हो गया यहाँ पे पैटर्न। लास्ट में एक एज स्टिच है, इसको हम सीधा बिन लेंगे। आ जाइए अपनी रॉन्ग साइड में, उल्टा साइड है हमारा। अब यहाँ पे हमारे सारे फंदे उल्टे उल्टे बिन के कंप्लीट होंगे। इस रो में हमारे सारे फंदे उल्टे बिनेंगे। सिक्स्थ रो है हमारी। ये देखिए एक बार हमारा ये पैटर्न बन गया है। इन्हीं छह रो का ये पैटर्न है, तो इन्हीं छह रो को आप बार बार दोहराते जाइएगा। एक बार पैटर्न बन गया है और जब आप इसे बड़ा बनाओगे तो ये कुछ आपको इस तरीके से दिखेगा। Thank you.